नमस्कार दोस्तों, namaste english में फिर से आपका एक बार स्वागत है। हमेशा की तरह आज मैं फिर आपके लिए एक नया सेशन लेके आया हूँ और यह सेशन आपको अंग्रेजी बोलने और लिखने में काफ़ी लाभदायक साबित होगा। आइए इसके पहले आज के सेशन की शुरुआत करें। मैं आपको एक जानकारी दे दूं, जैसा कि मैंने आपसे पहले भी कहा है, यदि आप अंग्रेजी बोलना चाहते हो, फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना चाहते हो तो देर ना करें, आज ही प्ले स्टोर से namaste english app डाउनलोड कीजिए और अनलिमिटेड अकाउंट ज्वाइन कीजिए। अनलिमिटेड अकाउंट ज्वाइन करने से आप यहाँ बिना किसी की मदद से फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना सीख सकते हैं। तो चले आज के सेशन की ओर। आज के सेशन में हम मॉडल वर्ब Must को जानेंगे। मॉडल वर्ब Must का उपयोग नेसेसिटी या ऑब्लिगेशन को बताने के लिए किया जाता है। नेसेसिटी अर्थात जो काम जरूरी है, जिसमें आपको ऑब्लिगेशन है, ऐसा भाव व्यक्त करने के लिए हम मॉडल वर्ब का प्रयोग करते हैं। अगर हम इसे अंग्रेजी में परिभाषित करें तो हम बोल सकते हैं the modal verb is used when we want to express something an action which is necessary, और modal verb must is used to indicate that action is necessary. मतलब ऐसा काम जो बहुत ज़रूरी है, जो निश्चित रूप से करना है, उसके लिए मॉडल वर्ब Must का इस्तेमाल करते हैं, है ना। तो हिंदी में अगर इसको हम समझने का प्रयास करें तो ऐसा क्रिया जिसको करना ज़रूरी है या कोई ऐसी क्रिया जिसको करनी ही चाहिए, ऐसा भाव व्यक्त करने के लिए हम Must modal verb का प्रयोग करते हैं। आइए अब मॉडल वर्ब Must का उपयोग करके और सेंटेंस में हम देखते हैं कि इसको हम और अच्छी तरीके से कैसे समझ सकते हैं। सो, यदि अंग्रेजी में आप बोलेंगे कि you must follow traffic rules, यानी आपको यातायात नियमों का पालन करना चाहिए। यहाँ पर ही आप देखेंगे Must आपके नियमों को पालन करने की आवश्यकता को दर्शा रहा है। ओके, मतलब ये जरूरी है, ये निश्चित रूप से आपको करना ही पड़ेगा। दूसरा एग्जाम्पल हम देखते हैं, यदि आप ऐसा बोलना चाहें प्रत्येक छात्र को अपना पहचान पत्र साथ लाना होगा, ठीक है। तो पहले तो इसका अंग्रेजी में अनुवाद देख लेते हैं। चूँकि लाना होगा जरूरी है, नेसेसिटी है, तो यहाँ पर ही हम बोलेंगे every student must bring his ID proof.
with him, right. अब आप देखेंगे Must, Must का यहाँ अर्थ होता है ज़रूरी, निश्चित रूप से, विदाउट एनी फेल। तो यहाँ Must पहचान पत्र लाने की आवश्यकता को दर्शा रहा है। उसी तरीके से अगर आप बोलना चाहें परीक्षा पास करने के लिए आपको अधिक मेहनत करनी होगी, तो अंग्रेजी में हम इसको बोलेंगे you must work harder to clear the exam. तो मुझे आशा है कि ये तीन सेंटेंस के ज़रिए आप समझ गए होंगे कि Must का उपयोग हम कहाँ करते हैं और या कैसे करते हैं। और इसी तरीके से हमारे अन्य वीडियो को देखते रहिए और वीडियो देखने के लिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।